हेलो नमस्कार रीजिनिंग के इस प्रैक्टिस सेशन में आप सभी का स्वागत है कैसे हो आप सभी लोग आसा करता हूँ कि आप सभी लोग ठीक होंगे और आपकी पड़ाई अच्छे से चल रही होगी तो हमारी यह रीजिनिंग की क्लास रेगुलर हो रही है जो यू-पी पुलिस एससी और जो यू-पी टुपलिस का आने वाला जो पैट है उन सभी एक्जामज के लिए इंपोर्टेंट है और इसी चैनल पर हमारे टार्गेट सीकर पर ही जी के की भी क्लास आ रही है रेगुल में आने वाले जो expected question है, उनको लेकर चलाई जा रही है, चाहे वो UP police हो, चाहे वो SSC का कोई सभी exam हो, चाहे वो pet हो, या और कोई भी exam आने वाला हो, उन सभी के लिए GK की class, operation wise, हर एक option उसमें complete करके बताया जा रहा है, analysis करके बताया जा रहा है, खीक है न, आप उसे भी regular कर ल में आये हो, वो playlist के माध्यम से, इन सभी classes को complete कर लीगी, तो आई आज के question पर चलते हैं, जो आपको whiteboard पर दखाई दे रहा है, question क्या है, दिया गए question में, look तुपत ज्याद करना है, ठीक है न, तो आप देख रहे हो, ये question mark हमें निकलना है, ठीक है न, तो आप ध्यान से दे साथ का अगर हम Q कर दें, तो ये अंदरवाली संक्या हमको पराप्त हो रही है, इसी परकार यहां अगर 26 में से 12 गठाते हैं, तो हमको मिलता है, 14, और 14 का Q कर देते हैं, तो हमको ये अंदरवाली संक्या 27 से 24 पराप्त हो जाती है, इसी परकार, 8 में से 2 गठाते हैं, 6, और क्या मिलेगा 12 और 12 एका अगर हम Q कर दें तो हमको मिलता है 1728 तो हमारा कौन सा ओप्शन सही है यहां से आप देख रहे हैं यहां से हमारा यह डी ओप्शन राइट है ठीक ना यह क्या है हमारा इसमें क्या है दोनों को गठाना है अंतर का क्या कर देना है क्या कर देना है धन कर देना है वही क्या होगा हमारा आंसर समझ आए होगा आपको आगे चलते हैं अपने सेकंड कोशन पर सेकंड कोशन क्या दे रखा है दिये गए विकल्पों में से उस संक्या का चाहिन करें जो निम लेकित स्रेड़ी में प्रेशन चिनने की इस्तान पर आ सकती है अब आप देख रहे हो यहां बाईस तेईस चब्वीस ठीक ना सटाइस तीस तीस और कोशन मार्क तो मैं यह क्य देखके से इस तो टाइस चल रहा है यह उस तरीके से निकाल सब्सकों है अप दिहान से देखो 22 में चार जोड़ें कितना जोड़े हैं plus 4 टार ठीक न फिर N चबभीश और 25 में plus 4 जोड़े हैं पर 30 प्लस चार जोड़ती हैं तो यह क्या मिलता है यह मिलता है सत्वीस इमारा oniошार और 16-35 चार जोड़े खिरगे हम चारो देते हैं और 27 number 91 तो प्लस तोर करके या आप इस तरीके से भी निकाल सकते हैं या दूसरा पैटन प्लस वन करने पर भी और त्री करने पर भी प्लस न कर दो पहले प्लस त्री कर दो दोनों को आप निकाल सकते हो फूल साभी लोगिक आप यहां लगा लीजिए खिर रीजिन रीजिनिंग को आप कि दमाग में pattern आना जाई या आप कोई साथ भी logic आपका लग सकता है ज़रूरी जहीं है इन दोनों logic के लावा भी कोई भी तीसरा logic यहां लग रहा होगा reasoning ऐसे ही चलती है ठीक है ना आगे चलते हैं अपने next question पर है 3fd question 3fd question क्या बोल रहा है आप देखिए राम मनु की अपरिचा अदिक लंबा हैँ परन्तु उतना नहीं जित्रा रवी है अनुदिलीप की अपरिच्च है अधिक लंबा परूं मनू की अपिच्चा थोटा है सबसे अधिक लंबा कौन है तो आपको दिखना सबसे अधिक लंबा तो आप देहन से देख रहे हो यहां जो राम है ना स्टार्टिंग अगर आप पड़ते हो राम मनू की अपिच्चा अधिक लंबा है राम जो है तो मनू से तो लंबा है जो बड़ा होगा या लंबा होगा या अधिक होगा उसे आप रखोगे उपर तो राम किस से लंबा है मनू से तो लंबा है तो मनू आ जाएगी नीचे ठीक ना मनू किया पेचा अधिक लंबा परंतु उतना नहीं है जतना रभी तो रभी राम से भी भी लंबा आया ते अभी कहा जाएगा है जो खोटा आएगा कम होगा ठीके न, उसे आप नीचे रखोगी या जो अधिक होगा लंबा बड़ा नगे भोड़ाया आफार बोल रहा है अनु दिली प्रण दिलीप चोटा है अनू जो है उसने बोलाए अनू ढूल इसeger टीक द्लीप की अपेचर आधिक लंबा है तो अनू द्लीप से तो लंबा हो गया ढीक द्लीप आजाएगा नीचे अब उसने बोला है दिलीब की अपेच्चा अधिक लम्मा परंतु मनू की अपेच्चा छोटा तो मनू कहा जाएगा मनू से वह छोटा है अनू मनू उपर आ जाएगा अब आप यहां से देख रहे हो कि रभी राम मनू यह मनू इन दौनों में कॉमन क्या है मनू और आपको मनू से छोटे हैं यह कहा जाएंगे अनू इधर आ जाएगा और दिलीब इसके नीचे आ जाएगा ठीक न अब आप यहां से देख लो कि सबसे जो हमारा लंबा है सबसे छोटा है कितने बन लेते हमारे पांस ही बन लेते हैं अगर हम यहां से देखते हैं तो सबसे लंबा ह होगे हमारा नभी तो हमारा निकला यहां से बताइए हमारा राइट अंसर निकला यहां से जू से चाहिए सबसे अधिक जो लंबा देखना है तो आमन आपको यहां से मनु दिखाई दे रहा था ठीक ना मनु से नीचे दो बंदे और ते वो आमने नीचे बटाती है बस इस तरीके से आप इन सवालों को कर सकते हैं आगे चले आगे चलते हैं आपने फोर कोर्शन पर दी गई स्टेंडी में आगे आने वाले बिकल्पका चैन आप ऌफ आहां से कि जो यह सीरीस दिर की है इस तरीके से ठीक ना इस तरीके से सीरीस बनी जी है फिर इस तरीक ते आएक आप द्याहन से देख रहे हो इस से यह सीरीज कैसे बनी होगी यह सीरीज यह बनी है अगर इस तरीके से कोई शीद दे रखी है और डायक्त अगर हम ऐसे चली जाए तो कितना गुमने पर बनी होगी वह यह बनी है 90 डिग्री दड़ी की जिसाव हो सती है गोमने जूई की यह उधार गूम रही है दिकर दड़ी पर अगर हम यहां से गूम है यहां से जब यह कैसे बना होगा यह भी 90 डिग्री टो यह जो एंगिल है इससे भी हमें क्या करना होगा यह 90 को गूमना होगा जब कोई चीज़ ऐसे है एक इस ृप्षन में इस तरीके से हमारा यह राइट अंसर होगा तो आप देखरें कौन से तरीके से है यह हमारा डी ृप्षन में है आपको बताएं जो ृप्षन क्रोंट निया पेज देते हैं हम आपको थोड़ा सा यह क्लाक्सप्ट करातें है, यह एंटी क्लोंक्वयज इसमें क्या होता, है इसे क्लोंक्वाइश को हम दच्चणा और भरत भी तब और भरत भी को बेते हैं और इसे घड़ी की विप्रीत दिशाद होती है, इसे विप्रीत दिशा새 भी यह तैक न पर यह ईंज को आपको आप क्या को याद ना है अपने दमाग में अप सेट कर ली जी इनक्लोक वाइजbek में त्य रिखंडवर्प बोल देटे हैं यह धरियों और anti-clockwise को बोलते हैं आप बामाबर्द या गड़ी की विफ्रीद दिसा ठीक ना बामाबर्द बोल दीजी या गड़ी की विफ्रीद दिसा बोल दीजिए या 90 degree anti-clockwise ठीक ना इस तरीके से आप इसे नकल सकते हो और इसे 90 degree कि लॉक्वाइस ठीक ना समझाया होगा आपको तो आईए अपने प्रेस्टन पर वापिस होते हैं आपने देखा यहां से अगर 90 degree जो इस तरीके से इंगल दे रखा है यहां से अगर 90 degree भूम हो तो हमको ऐसे घुमना होगा ना इंटी दिगर गड़ी की प्रेस्टन गड़ी कैसे गुंती है गड़ी आपकी इस तरीके से चलती है कि अनुला ना ऑ हना लीजिये कि ना अनुल secular क्लॉक्वारे देखा हिसे तरीके से चलेगी इए तरीके से भुमेगी इस तरीके से थिक्ट i klar ऐस तरीके सी बमेगी और ये इसे बोलते room क्लोख वाइज अर एंटी क्लोख ऐस होगी तो दो तरीके से चलेगी और आपको रखे तील तरीके से बूंद में बम क तो यह अपने प्रेकर लोटते हैं तो यह से नाइटी देग्री लिया यह आ गए यहाँ से लोग आप तो इदार चले जाओगे तो यहाँ से नाइटी दिग्री लोगे आप गड़ी की तरहा है तो यह से अगर एरो इस तरही की दिशा के लिए आपको कैसी घूमना यह घूमना है तो आप इस तरीके से घूमोगे तो आप पिलर जाना होगा अगर एक step लेते हैं तो क्या आजाते हैं हम उस्तर की तरफ अब हम कहा हैं आपको थोड़ा और समझाते हैं अश्य तरीके से यह आपको डाउट हो रहा होगा मान लेजिए अगर एक और पेज लेते हैं जैसे यह रारेक्शन है इसे बोलते हैं इस्त से बैस्ट इस्वेस्ट इस तो यह यह राइक्शन होगी है हमारी तो यह गिले भी में यह नाइन इडिगर्य होता है नहीं ने एफिक ना अगर वो बोले अगर बंदा इस जगह पर है यह आँ से 90 डिगरी लोगे आप तो कहा जाओगे आप दर वोलोगे तो आप इदर आ जाना होगा तो आपको समझाया होगा चलते हैं नेस्ट क्या है हमारा आप अच्छे से पता चल गई होगी और कोई भी डाउट रह गया हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना हम 12 से अगली क्लास में आपको समझा देंगे यकीन मानिए आपको इन क्लासेस के माध्यम से इनके ही माध्यम से हम आपको पूरा कौंशप्ट करा देंगे रीजिनिंग के अंतरगत आपका किसी भी एक्जाम में परिशानी नहीं होगी ठीक है आई अपने कोर्शन पर चलते है तो दे रखा है यह कोर्शन मार के जिए को बताना है तो आप यहां से देख रहे हो पहले आप अंक निकाल लीजिए वाल लीजिए यह अंक अमारी यह सरंकला दे रखिए 3 6 11 और 18 और आंगे कोर्शन मार की जगा में क्या होगा तो आप यहां से देख रहे हो क्या यह 3 से 6 हुआ किस में जोड़ा जा रहा हुगा। तो आंगे क्या रहा होगा हमारा 27 जो आँगे क्या रहा होगा वह आरा होगा आँगे 27 अब पीछर देखना आपको इस लेटर में क्या रहा होगा आप देख रहे हो जी किना जी के बाद अगर हम यहां आप देखें रहां से तो जी का तो ऑर्डर होता वह होता साथ तो आप देख रहे हैं यहां से साथ से यह क्या बनाए प्लस वन करके आट बनाए तर आट से प्लस दो करने पर तो अप्र लेंयर प्लस टीन करने पर ओने उसके प्लस बनाहो यहत To तो अब तो क्या होगा आट करकें को मिलता है 17 वाहудर क्या होता वो सब्सक्षा क्या होता वर क्या होता समझाया आपको आंगे क्या हो रहा है अंकों में प्लस तीन प्लस पांट प्लस साथ ठीक ना इस तरीके से प्लस नो और जो लेटर दे रहे हैं उन्हों में क्या हो रहा प्लस वन प्लस टू प्लस त्री प्लस तो इस तरीके से प्लस तो इस तरीके से हो रहा है यह क्या है हमार नम्मर सीजिस का कुर्शन था आए चलते हैं अपने नेक्स कुर्शन पर ठीक न यदि एक आर्थ जोड़ना ये कुर्शन दे रखा है हमको एक आर्थ जोड़ना अभी का आर्थ रखाना सी का जो अर्थ है वो गड़ना और डी का आर्थ है बाग करना तो दी गई समीकर का मान क्या होगा तो उसने क्या बोला एक आर्थ क्या दे रखा है तो उसने क्या बोला एक आर्थ क्या दे रखा है उसने एक आर्थ बोला एक आर्थ जोड़ना ठीक है और उसने बी का आर्थ तुछ उसने बोलाई गुणा करना तीक ना गुणा करना और डीकार तुछ उसने बाग करना ड़ाय अब आप यहां से समीकर बना लीगिए तरहा गुणा कि रखाए द्शान करने कहां ल मीसा कि रहीं ज सबीके हैं जो पसब के तो यहां आप सबसे पहले उन्हें मंस इसे हैं Ash घ्रक टाय। बोल्ना करने का रूल उता है्ट वाय खेके तो यह बोल माड माड का डूल तो आप द्वारा से यह चीक लिए दिए बोर माजन पहले तो ब्रैकेट अलकिया जाता है वो का मतलब होता है और मतलब का ठीकिन आउप दे रखा हो तो फहले उसे अलकरती है उसे मल्टिप्लाइब में चेंड कर देते हैं दी का मतलब होता फिर वाग किया जाता है फिर एम स से मल्टिप्लिकेशन गुणा किया जाता है यह से जोडा जाता ऐसे रखाया जाता है तो आप देख रहे है यहां तो बरी ब्रैकेट नहीं दे रखा है aurं ही यहां और दे रखी है तो दे क्लस फिर डवाइड के बाद क्या करना होता हमको अब गुना करते हैं चौर अच्छ करते हैं तो में क्या मिलता है 14 गुणा अगर 18 करें हम यहां से निकाल लीजिए 14 गुणा अठारे यह बैद्टर आ गई ठीक ना बच्ची साथ 18 गुणा अठारे अठारे और साथ कितने होते हैं हमारे यह होते हैं हमारे पट्चेज गुणा अठारे करने पर कितना मिलता है हमको दो से बामन अब आप क्या कीजिए इन सभी को जू प्लस-फ्लस के उनको एड़ कर दीजिये और मायन इसको गठा दीजिए 221 और 6 उरते हैं तो यह आतर दो से अच्टा मन मैंसर क्या निकला लुट सो तुमॉंघ आपको क्या करना है कि सबस्सक्राइब है तो ची जगे उसने बोला है एक हार्थ होता है जोड ना तो ॥ यह की जगे हमने यहां जोड रबन टीजना गठा-णाना थो भी की है उसने गुणा बोला तो हमने गुणा रख दिया और भाग कर दो अब ठीचे हम की अ करते हैं पहरे मतलब होता तो यह भी नहीं दे रखा तो अमारी स्टार्टिंग कांसे द्वायर से द्वायर यहां दे रखा रहा है इस जगे इस जगे क्या दे रखा है तो आपनी सब्सक्राइब करते जाएए आपको यह आंसर आपकर निकल जाएगा ठीक ना आगे चलती है अपनी नेक्स्ट एक पर सब्सक्राइब कि अब्दर करते जाएगा यहां अब आप देख रहे हैं यहांसे हम आप को थोड़ा बढ़ा करके दिखाते हैं इस पिदर को ऑब आप यहां देखो जो हमारा पॉच्ट दो नीकी आ गिया और गया और टो यह जो इस परीगे ने बढ़र है यह जो इस तरी के पूंस दे रखा है यह दो यह जो आगे प्रेंगल है। दिए सब्सक्राइब. प्रेंगल भी अमारा फ्लट गिया। पिस्ट कैसे फपलता हुए एक शो अचिव डिगरी गुम्वा। एक शिव दिगरी गुमा। देखना, या तो आप लौप़ए चला दीजिए, तो यह इस तरीके से गूल गया, इस तरीके से गूमा, और यह तो ऐसी गूमा, और फिर इसे आप देख रहे हैं, यहां से थर्ड जो पार्ट है, इस तरीके से कनवर्ट हो आए, तो आप देख रहे हैं, पहला तो यह दूसरा जो पहले के हिसाब से कनवर्ट हो गया, अब यह आप देख रहे हैं थर्ड वे क्या है तो यह क्या है अब इसके साव से 100C degree उमेंउ तो यह जो तर्किल दे रखा है यह बांगो एस तरीके ना और यह प्रेंगल दे रखा है प्रेंगल हो जाएगा इस तरीके के आप यहां चेक कर लीजिए कि से हमारा कौन सा ओप्शन यहां गायत होगा कौन सा ओप्शन यहां गायत होगा इस तरीके से हमारा कौन सा ओप्शन यहां गायत है तो आप यहां से देख रहे हो इस तरीके से हमारा सर्किल के दर होना चाहिए इदर तो सर्किल तो हमारा सभी में इदर ही है तर जो ट्रेंगल बच्छा क्या हमारा जहांस से देखने पर आपको पता चलता है हमारा यह एkell ऐ Crown बश्य च Cordhan यही किया है बारा राइट modal अंचा अब आप देकिए यहां से जो ए ऐ हरा च चक्ष हम जआ तै Monte हमझा हैंको कैसी किया हम动र भी है इसमें क्या हो रहा है जो पहला ब्रॉप्पaurais दे रखही है ऑब दूसरा जो ये चार दीडर करने पर पहले फिगर को फिगर को गुंआए तो और गुमाएं इसी परकार क्षी फिगर को गुमाते हैं तो हमारा कॉन्सा ऑफ्जन्स हाई है यहां से हमारा सी ऑफशन्स हाई है एक अच्छा में सपन हो गई लड़कों की सूची में राजन का क्या रहे वा इस्तान है और नीचे की ओचे वा इस्तान पर है तीन लड़कों ने परिच्चा ही नहीं थी और एक फैल हो गया था कच्छा में कोई कितने शाथ रहे हैं अब आप यहां से निकालो इसमें बुला है किसका प्रेस्न है यह रैंकिन का प्रेस्न है अगर आप इसे करते हो तो आपको सब से पहले क्या करना होगा सब से पहले आपको यहां से चेच्टी देडिये हैंuler की उस हुलाय कितने चाते हैं उसमें पता चल जाता है जो फैल हुए है और पास हुए है और बागी कितने बंदोने परिच्चा दिये या नहीं दिये इस से आप अंदाज टोटल सभी को जोड़ दोगे तो आपको अंदाजा लग जाएगा आपका अंसर निकल जाएगा कि आपका कौनसा अप्शन सही है आप यहां से देख रहे है सपल होगे लड़कों के सूची में राजन जो है वो 11 इस्तान पर है राजन 11 इस्तान पर है और नीचे की ओर से 31 इस्तान पर है ठीक है ना तो राजन का दोनों और से इस्तान दे रखा है तो आप किसी भी बंदे का को दोनों और से इस्तान दे रखा है तो आपको कुल नका श्र도 लगा फो यह लग लगेगी जब מא और से आपका इस्तान पता हो इसी इभी बनुड़ेका नविड़ती जोन और से जोन और से जोन और से इस्तान पता ऐगे हैं तर यहां से उपर से ग्यार हैवाया एक पूटल अगर आजँ नखा लें वराबर उपर से क्या रहे हैं इसे ऊपर भी बॉल सकते यह नीचे से भी बॉल सकते हो मायनस वन वड़ावर लेपाइट प्लस राइट मायनस वन या तोप से उपर से यह नीचे से तब इसे अलकरते हैं तो यहäsident मिलता अब आप उसमें देख रहे हो तीन लड़कों ने पररिच्चा ही नहीं थे थीदि थीच है थिन हुजए है यह गये जो परिच्चा में बैटे यह नहीं वह मको कंट करने हो गयी क्योंकि हमको नकालने यह खुल बंदे एक बंदा हमारा फैल हो गया एक बंदा आपको जोड़ए है या का इनको कितना मिलता है हमको यह मिलते हैं हमको टोटल 45 एंच़ राट ए लिए दो पेंचे पर ना पमारक फुल वक्यास बैया गए 45 समझ आहाया है आपको कैसे क्या हमने ठीक है ना समझाय होगा आपको अगर किसी भी बंदे का करकर दोनों और छे आपको इस्तान पता है तो आप टोटल निकाल सकते हो तोटल हमने निकाला इस तरी कैसे या आप से लेट से भी बूल दो बहाएं से है या राइट से हो Saktha या उपर से भी नीचे से भी कुछी भी ले सकते हैं तो आप इस फर्मूलिय का फिरोड करके तोटल नकाल सकते हो अब आपको पता चले के सफल बंदे सफल कितने हमारे यह एक तालीस ठीक ना सफल बंदे थे हमारे एक तालीस अब उसमें तीन लड़कों ने परच्चा नहीं थी यह जो यह तीन प्रच्चा निकल रहा है यहांसे पेंट आलीस यही क्या है हमारा राइट अंसर समझाय होगा तो आप हमारा कौन से ऑप्षिंस है यहां से सी ओप्षन समझाय है आपको आगे चलें आगे चलती है अपनी नेक्स्ट कॉर्च्चन पर अधी गई प्रेस्टनाकृती स्रिंग क्लाम है कुछ समझाय के इस्तान पर कौन सी उत्राकरती आएगी अब आप देख रहे हैं यहां से यह जो फिगर दे रखे हैं खोड़ा बड़ा खरके दखाते हैं आपको इस कॉश्सद में की जगे हमको निकलना है पीखना तो आप देख रहे हैं यहां से जो यह सर्कल दे रखा है ठीकळा और यह किना अ क्या देुर को आखर दे रखा यह बहर दे रखा है अगर अंदर जाएगा तो यह इस तड़ी के इस हो जाएगा यह तो शंगल हो गया आपको छलदा गलत हो हो गया है तो यहां से आप देख रहे हो दे रखा है और यह चल्डा भी दे रखा है तो यह क्या हो जाएगा हमारा अब आप देखिए किस ऑप्षण में की चल्डा पर दे रखा है क्या है यह रहा क्यी है है जो बाहर जो आको प्रเรी चल्डा का नेक्स्ट कॉप्षन है दे मेरा आज की क्लास का लास्ट ग reject यह इंओ। उनको पहरे जाकर आप complete कर ली गिए क्या है dailyendeaai हमारी क्लास में लेविल आपो ता जा रहा है। ठीक न और कॉंसर्ट करा रहे हैं आपको तो आपको डित क्लास लेंगी है जिससे किया आपको कोई भी आपको मिशन ना हो आप यहां से देख रहे हो x और y क्या है यह बाई है तो y के लिए हमने बताया था बीच में क्या लेना है हमाई एक single line लेनी है ठीकिना और जो भाई है तो यह क्या होगे आप समें लोगे सम पर यह बोक्सिट दिखाने है बाई बेनो जो एक ही पीडी के बंदे होते हैं उनके लिए एक सिंगल लाइन ले लेते हैं अब उसने बोला आर बाई का पिता है आर जो है वो बाई का पिता है तो पिता जी तो हमसे उपर आने चाहिए तो आर कौन है हमारे पिता हो गए और पिता है तो यह क्या हो गई मेल ह ठीक है अब उसने बोला है S T का भाई है S जो है यहां बना दे लिएते हैं S एक मेल है किसका भाई है T का जेंडर हमको पता नहीं है और आगे बोला उसने बाई है X का और X का मामा है S जो है वो T का तो बाई है ठीक ना और X का मामा है जहां से आप समझिए यहीं S T का तो बाई हो गया और X का मामा है X का मामा और X का है हमारी X यहां पर है हमारी और X का मामा कब होगी पहले तो X की मा होने चाहिए मा जब यह मा है और X का बाई है यह पिता है बाई के तो यह भी क्या होंगे X के पिता होंगे और यह आपस में क्या होने चाहिए पती पत्नी ठीक ना X की यह पिता होगे यह मा होगे ठीक है अब उसने बोला है एक्स के मामा एक्स का मामा कौन है एस जो है वो एक्स का मामा है तो एक्स का मामा कब होगा जो उसकी मां का भाई होगा तो उसकी मां का भाई कौन हो जाएगा यह हो जाएगा हमारा एस ठीक ना एस जो है वो एक्स का मामा है यहां बोला है उस इस जो X की मा है इसका Y है ये कौन है T हो जाएगी T का Y है तो S T का Y हो गया और X का मामा हो गया आप देख लीजिए यहां से T का ये बेटा होगा और ये जो बेटा है इसकी ये T मा है तो मा का Y कोन होता है मामा तो S हमने X का मामा भी बना दिया और T का Y भी बना दिया अब उसन कौन हो गई? T का, T का मतलब उसने बोला T का R से, तो T कौन है R की? तो आप जहां से देख रहे हो T कोन है? T पत्नी हो जाएगी, किसकी? R की, T पत्नी है, R की. समझाएं आपको? कैसे किया हमने? बाई, T का यह कौन है? X बेटा, बाई भी क्या हो जाएगा? बाई भी बेटा हो एक पत्नी है, गया हो जाएगा. थे तो आपस में क्या है? बाई भी हो जाएगा? और यह R की बाई दोनों और पत्नी है, तो अपसmates क्या हो गए, तो T का क्या हो जाएगी? ठीक है ना समझाए होगा दोश्ते तो आज की क्लास हम यहीं रहने देते हैं यहाँ से आगे हम एक क्लास में मिलेंगे तब तक के लिए हमारे साथ बने रही है जाहें सातियों